सो ही गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई आपने दो दिन पहले जो है Kirti की वीडियो देखी थी, उसने फाइनली जो है अनाउंस कर दिया था कि अब मेरी शादी नहीं हो रही है, लेकिन उसका रीज़न Kirti ने किसी को नहीं बताया था और शायद Kirti ने ज़रूरी भी नहीं समझा रीज़न बताना। ना कहीं उन्होंने जो है जो दूसरी फैमिली थी, लड़के वाली फैमिली थी, उनकी भी इज्जत रखी, उनका भी मान सम्मान रखा। अदरवाइज़ अगर कोई और लड़की होती ना तो पता नहीं क्या बोल देती। लेकिन अभी एक्चुअली क्या है कि वो जो लड़के वाले थे उनके घर में जो उनकी बड़ी बहू है वो सबसे जो है चैट्स कर रही हैं और बहुत सारी आईडी से चैट कर रही हैं, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोगों के मन में जो है क्वेश्चन उठे होंगे। क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ यही होगा कि आपने क्यों रिश्ता तोड़ दिया, बस इससे ज़्यादा क्वेश्चन किसी के मन में नहीं होगा। और जो कि Kirti ने नहीं बताया, रीज़न नहीं बताया, तो वही रीज़न जो है पता करने के लिए बहुत सारे लोग गए होंगे उनके पास पूछने के लिए कि प्लीज़ आप बताइए ऐसा क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो वो जो है उनके घर की जो बड़ी बहू हैं वो काफ़ी सारे लोगों से चैट कर रही हैं और एक्चुअली वो चैट जिनके साथ उन्होंने की उनमें से कुछ लोग जो हैं Kirti के फैंस भी होंगे, उन्होंने वो चैट्स जो है Kirti को सेंड कर दी। तो Kirti के वहाँ पे जो है किसी ने फिर मैसेज किया जाके, उसकी जो भाभी है वो मैसेज करके आपको defame करने का ट्राई कर रही है, शेमलेस लोग हैं वो बहुत दीदी। तो ये जो है कमेंट Kirti ने पिन कर दिया अपनी आईडी पे जाके, इंस्टा की आईडी पे, और Kirti ने उसको बहुत लंबा चौड़ा जो है रिप्लाई दिया। Kirti ने बोला कोई बात नहीं, मेरे पास अभी सभी के साथ उनकी चैट के सारे स्क्रीनशॉट हैं और मुझसे जो है शेयर करने के लिए आप सबको thank you. मेरे पास कम से कम पचास स्क्रीनशॉट ऐसे आए हैं और एक्चुअली वो उस घर की बहू है, उसका पूरा राइट बनता है कि वो अपनी फैमिली को डिफेंड करे, लेकिन मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। मैंने जो भी वीडियो बनाई थी सिर्फ और सिर्फ जो है अपने लिए बोला था, उनके बारे में एक शब्द तक नहीं बोला। मैंने उनके बारे में ऐसा कुछ कहा है और ना ही मैं कुछ ऐसा कहना चाहूँगी। बेबुनियादी बातें कर रही हैं वो, लखन को और मेरी मम्मी को और मेरी पूरी फैमिली को जो है ना बदनाम कर रही हैं। इससे उनकी क्लास का पता चलता है। मैं ये सब जो है भूल जाना चाहती हूँ, वो चाहे जो भी कर सकती हैं, ये उनका अपना ओपिनियन रहेगा। और आप सब भी जो है उनसे अब्यूज़ ना करें। She is just defending her family, यही सब चीज़ें जो हैं Kirti ने लिखी है। I do not want to say anything more, मैं और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं कहना चाहती और प्लीज़ मुझे जो है और ज़्यादा स्क्रीनशॉट शेयर ना करें। ये दोनों फैमिलियों के लिए अच्छा नहीं रहेगा और मैं उन्हें जो है अपनी बड़ी सिस्टर की तरह ही समझती हूँ। तो आप देख सकते हो यार, Kirti मतलब अभी भी कितना ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रही है दूसरी फैमिली को, इतना सब कुछ होने के बाद। इतना सब कुछ का मतलब ये है कि जब मतलब कि एक रिलेशनशिप में रहना, फिर उसके बाद जो है शादी के सपने देखना, सपने क्या शादी होने ही वाली थी और दो चार महीने बाद शादी हो जाती, लेकिन अचानक से शादी का टूट जाना कितनी बड़ी चीज़ होती है एक लड़की के लिए। फिर भी वो सामने वाले फैमिली को इतना ज़्यादा अभी भी रिस्पेक्ट दे रही है। तो आप लोग सोच सकते हो कि Kirti का कैसा नेचर है। इतना कुछ होने के बाद जो लड़की इतना पोलाइटली जो है बोल रही है, ठीक है, सामने वाला इंसान उनको जो है defame करने की कोशिश कर रहा है, अलग अलग लोगों से जाके चैट कर रहा है, फिर भी वो सामने वाले इंसान को जो है ना अपनी बड़ी बहन का दर्जा दे रही है। यहाँ से आप देख सकते हो कि Kirti में संस्कार है या नहीं। और बात रही उनकी फैमिली को defame करने की, तो थोड़ा बहुत सोचना चाहिए कि भाई इतना टाइम से हमारा एक रिलेशन था किसी फैमिली के साथ, और अगर अब उनके साथ रिलेशन नहीं है तो हम उनको defame कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। Kirti की फैमिली जो है Kirti को खुश करने की कोशिश कर रही है, चाहे वो नीतू हो, चाहे वो सैंडी हो, चाहे वो भम्मू हो, लखन हो, पूरी फैमिली जो है ना अपनी तरफ से कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से उसको खुश किया जाए, ताकि धीरे धीरे जो वो चीज़ें हैं, जो पास्ट था उसका, वो भूल सके। चाहे वो रात को डिनर पे बुलाने वाली चीज़ें हो, मस्ती मजाक हो, रिक्की और नीतू की बॉन्डिंग हो, पूरी फैमिली जो है ना एफर्ट्स कर रही है। और अभी तो अगर आज का व्लॉग देखें तो वो ट्रिप प्लान कर रहे हैं कि भाई कहीं चलते हैं, थोड़ी सी जगह चेंज होगी, थोड़ा सा मूड चेंज होगा और थोड़ा सा अच्छा लगेगा, इसीलिए सिर्फ। लेकिन भाई अब सेकंड पार्टी जो है मतलब बदनाम पे बदनाम करने पे भाई उतर आई है। अब जब Kirti ने ये कमेंट किया तो नीचे उनके कमेंट आया, एक्चुअली उनको पता होगा कि भाई वो स्क्रीनशॉट उन्होंने देखे होंगे, वहां पे जो है पैसों को लेके बात हुई है। वो बोलती हैं कि वो सबको बोल रही है उसकी फैमिली सोशल मीडिया पर मनी हेल्प करते हैं पर रियल में नहीं, ऐसा लग रहा है उन्होंने आपकी फैमिली से हेल्प मांगी है एंड शायद आपकी फैमिली में वो उनको मनी हेल्प नहीं दी तो शायद वो इसलिए सैड है, कुछ ऐसा ही हुआ था क्या, तो ये पूछ रही हैं। लेकिन उन लोगों का ये कहना है कि भाई लखन, भम्मू या फिर उनके पापा जो हैं, जो भी हेल्प करते हैं सोशल मीडिया पे, वो सिर्फ और सिर्फ फेक दिखाते हैं। देखिए अगर कोई भी इंसान किसी की हेल्प करता है ना और अगर वो फेक करता है, मैं कह रही हूँ सौ इंसानों को अगर उन्होंने दिखाया होगा तो उसमें से एटलीस्ट एक तो सामने आएगा कि हाँ हमारी हेल्प नहीं की, ये सिर्फ वीडियो बनाने आए थे। आज तक कोई ऐसा इंसान सामने आया है जिसको किसी ने ये कहते सुना हो कि नहीं इसने हेल्प नहीं की? अभी आपने लखन का दो दिन पहले का व्लॉग देखा होगा, जसलीन दीदी वाला, कौन नहीं जानता, सभी जानते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ एक अननोन लेडी थी जो कि जिस टाइम पे फेक पेजेस बने थे वो उनसे मिलने आई थी। तो वहाँ पे जब लखन को पता लगा था कि ऐसे ऐसे इनको कैंसर है और ट्रीटमेंट है, तो वहाँ पे लखन ने कितनी हेल्प की। अगर उन्होंने हेल्प ना की होती तो क्या वो जसलीन दीदी एक बारी भी नहीं बताती लोगों को? सरासर झूठ है कि भाई ये लोग जो हैं हेल्प करते हैं, चाहे भम्मू कितना कुछ करती है, उनके पापा कितना कुछ करते हैं। लास्ट टाइम बहुत सारे व्लॉग आए थे जहां वो इतना सारा दान पुण्य करके आए थे, ओल्ड एज होम भी गए थे, तो क्या सब फेक था? ये लोग जो भी हैं ये सोशल मीडिया पे नहीं है, ठीक है। अगर इन्होंने इन्होंने अपनी बात रखनी है तो ये डायरेक्ट भी तो बात कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इनकी फैमिली मेंबर्स में से किसी का नंबर नहीं है, डायरेक्ट बात कर सकते हैं कि ऐसी ऐसी बात है, देखिए लोग बोल रहे हैं। और मुझे नहीं लगता शायद किसी ने इनको गलत बोला है, क्योंकि देखिए गलत बोलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब Kirti ने बताया ही नहीं, Kirti की फैमिली में से किसी ने नहीं बताया कि उनके साथ हुआ क्या है, रीजन क्या है, तो कोई अपने आप से कैसे गलत बोल सकता है। लेकिन हाँ ये बात ज़रूर है कि भाई बहुत सारी आइडिया बन बन के आ रही हैं, चाहे वो मेरे अकाउंट पे हो, चाहे वो अब Kirti के अकाउंट पे हो, हर जगह जाके जो है ना कमेंट्स कर रहे हैं। किसी ने ऐसा कमेंट किया था कि मैं इनकी पड़ोस में हूँ, ये पहले लोग द्वारका रहते थे और ये बहुत अच्छे लोग हैं, पता नहीं क्या ही हुआ है। तो देखिए रिश्ता होना ना होना सब जो है ना, कहते हैं ना कि किस्मत के ऊपर डिपेंड करता है। भगवान जोड़ियां बनाता है, भगवान ही जोड़ियां तोड़ता है। अब इनके बीच में क्या हुआ है क्या नहीं कोई नहीं जानता, लेकिन बहुत सारी आइडिया आई हैं Kirti के कमेंट सेक्शन में, जहां मैंने पढ़ा किसी ने कमेंट किया हुआ है तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारी फैमिली को defame भी किया है तुमने और फैमिली को डिमांडिंग बताया, <coughs> इसके बाद भी बचता है क्या कुछ? तुमने बोला तुम्हारे पेरेंट्स शादी कर रहे हैं एंड सब कुछ स्पेंड कर रहे हैं, बल्कि जब तुम्हारे पापा शादी करने से मना कर दिए थे और तुम्हारी इंसल्ट की थी तब भी वो लोग शादी करने को तैयार थे। डिमांड्स तो तुमने करी हैं घर में शादी से पहले हिस्सा मांग के। इससे तुम्हारी क्लास तो बहुत ही अच्छे से दिखती है, क्लास दुनिया को तुम्हारे पता है कैसे तुमने वीडियो पे दूसरे पे ब्लेम डाल दिया सब कुछ। जो खुद लोगों के पेरेंट्स से 18 लाख का लहंगा मांग रही है उसकी क्लास क्या ही होगी। अभी आईडी कौन है आप लोग सोच सकते हैं। इतना डीपली किसको पता है कि Kirti ने घर में हिस्सा मांगा है या 18 लाख का लहंगा मांगा है। तो I think ये लोग वही हैं, शायद उनके इन लॉज की तरफ से ये लोग हैं जो ऐसी फेक आइडिया बना के जो है कमेंट कर रहे हैं Kirti को। ये लोग वाईटी पे हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, इनके ऊपर भी इन्होंने सवाल उठाया है, बोला कि इन्फ्लुएंसर वो बनते हैं जिनको ज़रूरत होती है, जैसे कि बहुत लोग बने हैं, रजे हुए लोगों को या फिर फ्री के पैसों की ज़रूरत नहीं होती। अब मतलब कि इनको ये भी प्रॉब्लम है कि भाई ये वाईटी पे क्यों है, वाईटी से क्यों अर्न कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि लखन को इस चीज़ पे जो है सीरियसली एक्शन लेना चाहिए या फिर उन लोगों से बात करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो बात है ना पूरी की पूरी फैमिली को defame करने की है। जो वीडियो आई थी कितना वो रो रही थी, कितना वो डिप्रेशन में है, सबको पता है। और मुझे नहीं लगता कि शायद कोई भी इंसान उनकी वीडियो देख के किसी ने भी मतलब किसी की आंखों से आंसू ना निकला हो। मान ले भाई कि इन लोगों की गलती है, क्या है क्या नहीं, और ये सब चीजें लास्ट टाइम पे ही क्यों हुई, ये बड़ी बहुत बड़ी सोचने वाली बात है। आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के ऊपर कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।